नॉर्मली आजकल जैसे जिस एज में बच्चे बोलते थे, जिस एज में उनकी जो है ना स्पीच लैंग्वेजेस जो थी वो बोलना सारा वो स्टार्ट हो जाता था। अब ये मसला आ रहा है कि बच्चे बहुत ज़्यादा लेट बोलना शुरू कर रहे हैं। पहले भी कुछ एक आध घर में जो है आपको देखने को मिलता था कि किसी घर में कोई एक बच्चा लेट बोल रहा है। अब के दौर में ज़्यादातर बच्चे अपनी एज से लेट बोलना शुरू करते हैं। इसके लिए क्या करना चाहिए? ये जो स्पीच थेरेपी है क्या ये होनी चाहिए? You know, आपने देखा है जो कोविड के दरमियान बच्चे घर में रह रहे थे उनमें ये ज़्यादा प्रॉब्लम पाई जा रही थी। अब क्यों घर की चार दीवारी के अंदर ऐसा क्या मसला था कि बच्चे बोलने से you know कतरा रहे थे, लेट बोल रहे थे? अगर आपके बच्चों में भी इस तरह का कोई मसला है तो आप आज का ये हमारा प्रोग्राम का सेगमेंट ज़रूर देखें। हमें क्योंकि जिन्होंने ज्वाइन किया है वो स्पीच थेरेपिस्ट हैं हुमैरा इदरीस, डॉक्टर हुमैरा इदरीस जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का।
Thank you so much.
तो आप समझ गई हैं आज का टॉपिक जो है वो डिज़ाइन ही हमने इस तरीके से किया ताकि देखने वाले को समझ आए कि सबसे पहले बता दें स्पीच थेरेपी की ज़रूरत क्यों पड़ती है, किस एज में पड़ती है और बच्चे जो है इससे कितना अफादा हासिल कर सकते हैं जो बच्चे लेट बोल रहे होते हैं।
स्पीच या लैंग्वेज, आप देखें स्पीच लैंग्वेज जो है अगर कह लें एक स्किल है, एक आर्ट है, महारत है, अगर हम I am not wrong तो एक बेसिक नीड है, ज़रूरत है। हम दुनिया में रहते हैं, बीइंग अ सोशल एनिमल हमें बोलना पड़ता है। We can not survive without speaking. बातचीत करे के बगैर हम सर्वाइव नहीं कर सकते।
हमारी सारी कम्युनिकेशंस जो हैं वो इसी पे दारोमदार है when you know you speak,
स्किल्स, आपको दुनिया में रहने के लिए इंटरेक्ट करना पड़ता है, इंटरेक्शन के लिए बोलना पड़ता है। सबसे पहले जब बच्चा पैदा होता है उसके डिफरेंट माइलस्टोन्स वो अचीव करना शुरू करता है, बैठना, उठना, चलना, उसमें सबसे सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन बोलचाल, स्पीच, लैंग्वेज, ये बेसिकली तीन चीज़ें हैं, स्पीच, लैंग्वेज और कम्युनिकेशन। स्पीच का मतलब है बोलना, लैंग्वेज ज़बान, जो हम ज़बान बोल रहे हैं उर्दू, इंग्लिश, पंजाबी, और कम्युनिकेशन वो जो हम आपस में गुफ्तगू करते हैं। ये इंटर रिलेटेड चीज़ें हैं। इन तीनों का होना भी आपको एक परफेक्ट जो है स्पीकर बनाता है। और ये स्किल आती है आपके बचपन में, पैदाइश के बाद। बच्चा जब पैदा होने से पहले, ये हम बहुत साइंटिफिकली भी है, इस्लामिक भी है कि पैदा होने से पहले बच्चा सुन रहा होता है, बात नहीं कर रहा होता, लेकिन उसको इन्वायरमेंटल साउंड्स, अपने पेरेंट्स की आवाज़ें, वो सब तमाम चीज़ें सुनाई देती हैं। इसीलिए आफ्टर बर्थ उसको थोड़ी सी फेमिलियरिटी होती है। नहीं तो अगर एकदम बच्चे को दुनिया में आए और आवाज़ें सुनाई दें तो वो उसके लिए बहुत बड़ा एक बम्बार्डमेंट होगी साउंड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जैसे जैसे वो ग्रो करता है, आहिस्ता आहिस्ता उसकी सुनने की हिस्स, देखने की हिस्स डेवलप करती है, उसी तरह उसकी बोलचाल आती है। रोना, सबसे पहले जो हमारा वे ऑफ कम्युनिकेशन होता है वो आपका रोना है, क्राइंग है। बच्चे की हर नीड, हर चीज़ वो रो के एक्सप्रेस कर रहा है। माँ को फ़ौरन पता लग जाता है बच्चा रो रहा है, माँ कहेगी इसको भूख लगी है।
क्योंकि रोने की कोई लैंग्वेज नहीं होती।
रोने की लैंग्वेज नहीं है, लेकिन रोने के डिफरेंट स्टाइल है जो माँ समझती है।
भूख लगी है तो एक अलग तरह से रोना होता है और अगर वो पेन में है उसका रोना अलग तरह से होता है। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता वो वो आवाज़ें बनती हैं, फिर लफ्ज़ बनते हैं, लफ्ज़ सेंटेंसेस बन जाते हैं, जुमले, और फिर इस तरह एक लंबा कारवां चलता जाता है जिसके ज़रिए बच्चा या इंसान ग्रो करता है, बातचीत करते हैं।
वालिदैन को कब पता चलता है डॉक्टर साहिबा कि बच्चा जो है वो लेट बोल रहा है?
यूजुअली एक साल के बच्चे को लफ्ज़ बोलने चाहिए, एक सिंगल वर्ड जैसे बच्चा बोलता है, एक साल पे बातचीत बोलना शुरू कर देना चाहिए। अगर एक साल पे बच्चा नहीं बात कर रहा तो पेरेंट्स को थोड़ा सा कॉन्शियस होना चाहिए। लेकिन हमारी सोसाइटी में ऐसे होता है कि हम थोड़ा सा इग्नोर कर देते हैं या समझ लें कि हम कहते हैं बोल पड़ेगा, बड़े बूढ़ों का भी है कोई बात नहीं बोल लेगा, हत्ता कि कुछ मैल प्रैक्टिस भी होती है। डॉक्टर्स भी समटाइम कुछ, मैं सबको नहीं कहूँगी क्योंकि अब अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा हो गई है, मीडिया ने बहुत ज़्यादा ये चीज़ स्प्रेड की है, लेकिन इवन then भी कुछ इस तरह के प्रैक्टिशनर्स हैं जो कहते हैं भी दो साल की उम्र में बोलेगा, तीन साल की उम्र में बोलेगा। नो, हर एज का एक क्राइटेरिया होता है और डे बाय डे आपकी हाइट के साथ, आपकी वेट के साथ आपकी स्पीच भी ग्रो करती है। एक साल के बच्चे को सिंगल लफ्ज़ बोलने चाहिए। Two by the age of two years, दो साल के ऊपर इतनी वोकेबलरी डेवलप हो जाती है, इतना उसके पास अल्फाज का ज़ख़ीरा हो जाता है,
मतलब आम तौर पे बच्चा जो है वो एक साल में बोलना शुरू कर देना चाहिए।
बोलना शुरू कर देता है वर्ड्स की शक्ल में।
ठीक है,
मामा बाबा जो चीज़ चाहिए होगी वो अल्फाज की शक्ल में बताना शुरू कर देगा।
ठीक है।
कुछ जेस्टर्स होंगे, इशारे होंगे, कुछ अल्फाज होंगे जिससे बात जो है वो सम, समझा देगा। ये उस एज की रिक्वायरमेंट है। लेकिन एक चार साल का बच्चा लफ्ज़ बोले और इशारे करे तो ये एज अप्रोप्रिएट नहीं है, ये एबनॉर्मल बिहेवियर है।
अब अगर बच्चा लेट बोल रहा है, लाइक एक साल की उम्र में उसने इस तरह के वर्ड्स इस्तेमाल करना नहीं शुरू किए एंड then parents को पता भी चल गया, तो पेरेंट्स को थेरेपिस्ट से कब राब्ता करना चाहिए इस situation?
As soon as possible, क्योंकि कहते हैं कि जितना जल्दी आप प्रॉब्लम को पकड़ लेंगे उतनी जल्दी वो प्रॉब्लम रहता ही नहीं है। Early referral needs to good prognosis. जितना जल्दी वो डॉक्टर पर, स्पीच थेरेपिस्ट के पास, डॉक्टर के पास जाएं अगर आपके एरिया में नहीं है। लेकिन आजकल तो यह है कि हर डिस्ट्रिक्ट में डीएचक्यू लेवल पे भी स्पीच थेरेपिस्ट अवेलेबल है। तो एज सून एज पॉसिबल अगर वन ईयर पे हो गया है, वन ईयर पे नहीं तो वन एंड हाफ पे चले जाएँ, डेढ़ साल पे चले जाएँ, दो साल पे चले जाएँ, लेट मत करें। क्योंकि आप अगर स्पीच को लेट करें आप बहुत सी और चीज़ों को लेट करें, बच्चे की एजुकेशन लेट हो जाएगी।
अच्छा, we would like to know कि अगर अब ये सारा सिचुएशन है तो जो स्पीच थेरेपिस्ट है वो कौन सी टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं जिससे बच्चे जो है वो बोलना शुरू कर देते हैं? Can you please explain?
अब इसमें यह है कि आप कहते हैं कि बोलता नहीं है, लेकिन सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि बोलता क्यों नहीं है। हमें वो रीज़न फाइंड आउट करना होता है जिसके लिए उसको असेस करना पड़ता है। असेसमेंट के बाद में पता चलता है कि ये ये बच्चे को प्रॉब्लम है। समटाइम वो हेयरिंग इश्यूज़ होते हैं, अगर हेयरिंग का प्रॉब्लम है तो भी उसको फैमिली में कोई हेयरिंग इशू है, अगर बच्चे को सुनने में कोई मसला आ रहा है, उसको देखने में मसला आ रहा है, उसके बिहेवियर्स में कोई इशू आ रहे हैं, कोई एक्सीडेंटल रीज़न बन गया, फिट्स पड़े हैं at the age of birth, कोई इस तरह की कॉम्प्लिकेशन हुई है जो बच्चे की है, तो उस वजह से स्पीच लैंग्वेज प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। Once the child is diagnose, जब वो डायग्नोज हो जाता है तो फिर हमें उसका मैनेजमेंट करनी पड़ती है और डिपेंड करता है प्रॉब्लम रीज़न क्या बना डिले का, क्यों नहीं बोल रहा। अगर तो सुनने का मसला है, क्योंकि आजकल बहुत हेयरिंग का इशू भी बहुत कॉमन हो रहा है, तो आज से पहले ऐसे बच्चों को डेफ एंड डम कहा जाता था, गूंगा बहरा बच्चा, लेकिन जैसे जैसे साइंस ने टेक्नोलॉजी की, अल्लाह ताला की ब्लेसिंग के साथ उसके भी अल्टरनेटिव वेज आ गए हैं in the shape of hearing aids, और रीसेंट टेक्नोलॉजी कॉकलियर इम्प्लांट है। कॉकलियर इम्प्लांट ने वो बैरियर्स भी ख़त्म कर दिए जो हेयरिंग एड्स के साथ आते थे, उसके कॉकलियर को ही इम्प्लांट कर दिया जाता है और फिर वो just like a normal hearing child वो सुनना शुरू कर देता। लेकिन
अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि ये जो प्ले एक्टिविटीज़ होती हैं ये कौन सी होती हैं जिसमें बच्चों को ये खेलने में आ, कोई इस तरह से आप लोग दिखा रहे होते हैं, सिखा रहे होते हैं, उसके बाद उनकी स्पीच थेरेपी सेंटर्स में जो है उनको बताई जा रही होती है, तो वो अगर गाइड कर दें जो घर में भी बच्चे आ, कर सकें और पेरेंट्स उनको करवा सकें।
हम्म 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 घर में भी सबसे एग्जैक्टली, सबसे पहले ये बात है कि जो स्पीच होती है वो इंटरेक्शन से आती है, बातचीत से आती है। आज से पहले हमारे जो हमारा बचपन था, नानियाँ दादियाँ बैठती थी, बच्चों को पास लेके बैठती थी, कहानियाँ सुनाती थी, बच्चों का आपस का इंटरेक्शन होता था। लेकिन जैसे आपने कोविड का जिक्र किया, कोविड के बाद से ये चीज़ काफ़ी आइसोलेशन आई है, सेग्रीगेशन हुई है, बच्चे या बड़े इवन अब देखें कि स्क्रीन का, मोबाइल का बहुत ज़्यादा यूज़ हो गया। इसका पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है। एडल्ट्स के लिए तो पॉजिटिव है, बहुत लर्निंग है इसके साथ, लेकिन बच्चों के लिए उनके ब्रेन की एक डेवलपमेंट जो होती है वो एक ख़ास स्टेज में हो रही होती है।
अच्छा, मगर मैं आपसे थोड़ी सी बात को यहाँ पे क्लियर भी चाहूँगी मगर ब्रेक के बाद।
और
China if you see if you see Korea, right, दोनों ममालिक इस तरह के और भी कुछ ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा मोबाइल का इस्तेमाल किया जाता है, स्क्रीन यूज़ हो रही होती है, बच्चे छोटे छोटे बच्चे जो हैं they on mobile every time.
हम्म।
अभी मैं आपको इस तरह से बताती हूँ कि मैं यूके गई हुई थी, तो यूके में ना वो जब पाकिस्तानी हैं जितने भी हैं तो उनको जो एशियंस हैं उनका एयरपोर्ट टनल जो है वो टर्मिनल अलग बना दिया गया, वहाँ पे बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ता है। उसी एयरपोर्ट पे, उसी टर्मिनल पे चाइना कोरिया की एक फ़्लाइट जो थी ना वो लैंड हो गई। वहाँ पे इतने कोरियंस, इतने चाइना के लोग, सारे बच्चे छोटे बड़े जवान, मैंने पहली मरतबा अपनी ज़िंदगी में देखा कोई एक भी ऐसा नहीं था जो मोबाइल यूज़ ना कर रहा हो। इस एज से लेके बूढ़ा तक वो मोबाइल पे थे और हम लोग खड़े हुए थे, भाई कितनी देर है, कितनी लंबी लाइन में लगा दिया भाई, कब ख़त्म होगी। हमें फिक्रें थी, हम चुल में लगे हुए थे, कभी किसी को ताड़ रहे हैं, कभी किसी को देख रहे हैं, कपड़े क्या पहने, किसी हर चीज़ पे हमारी नज़र, उनकी उनको अपना focus, they were working on phone, बच्चे से लेके बूढ़ा। तो ये मुझे आपने बताना है कि दुनिया तो इस तरफ भी जा रही है, फिर हम क्यों ये चीज़ कहते हैं कि बच्चों को मोबाइल नहीं देना। Take a break.